कुंदरू की कई अलग अलग तरीके से रेसिपी बनती है और आपने बनाया भी होगा। आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ कुंदरू की एकदम नई और यूनिक रेसिपी, जिसे आप देखेंगे ना वीडियो फिर एक बार ट्राई ज़रूर करेंगे। तो इस रेसिपी के लिए सबसे पहले आप कुंदरू ले लीजिए और कुंदरू का टॉप और बॉटम कट करेंगे, फिर कुंदरू में चीरा लगा लेंगे। आप चाहें तो एक चीरा लगाइए या फिर दो चीरा लगा लीजिए। तो कुछ इस तरीके से चार कली में कुंदरू आपका डिवाइड हो जाएगा, लेकिन ध्यान रखिए कि पीछे से ये जुड़ा हुआ होना चाहिए, अलग अलग पार्ट में एकदम डिवाइड नहीं होना चाहिए। तो इस तरीके से पहले सारा कुंदरू तैयार कर लीजिए। ये कुंदरू बनाना बहुत ही सिंपल सा है, फटाफट बन जाता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो सारा कुंदरू तैयार है। चलिए अब मसाला बनाना बताती हूँ, बहुत ही सिंपल तरीका है। तो मैंने यहाँ पर एक बर्तन लिया है, इसमें हम डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच नमक, या फिर आपको जितना ज़रूरत हो नमक की आप उतना लीजिए। साथ में आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। बहुत ज़्यादा मसाला डालने की हमें यहाँ पर ज़रूरत नहीं, सिर्फ दो चीज़ें मिक्स कर दीजिए। उसके बाद इस मसाले को हमें कुंदरू के अंदर डालना है। तो कुंदरू में हमने जो चीरा लगाया है, इस तरीके से कुंदरू को हल्का सा फैलाइए और नमक और हल्दी डाल दीजिए। इसी तरीके से सारा कुंदरू तैयार करके आपको रखना है। इस तरीके से अगर आप कुंदरू बनाते हैं ना, बहुत ही टेस्टी कुंदरू बन करके तैयार होता है। तो ये सारा कुंदरू रेडी है। इसे पकाने के लिए हम लोग एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रखेंगे। इसमें आधा चम्मच रिफाइंड ऑयल ऐड करेंगे। बहुत ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत नहीं है आपको। जब आपका ऑयल गर्म हो जाए तो कुंदरू हम लोग डाल देंगे ऑयल में और अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो कुंदरू जो है ना, फ्लेवर की बात करें तो हल्का सा खट्टापन होता है और थोड़ा सा इसका जो जूस होता है वो थोड़ा चिपचिपा टाइप का होता है। तो इस तरीके से हम पहले मिक्स करेंगे ऑयल में और कैप लगा करके चार से पाँच मिनट पकने के लिए छोड़ेंगे ताकि कुंदरू हमारा पक जाए और इसका चिपचिपापन जो है वो निकल जाए। पाँच मिनट के बाद आप देख पा रहे हैं कि कुंदरू का कलर चेंज हो चुका है और अच्छी तरह से ये पक चुका है। आप चाहें तो प्रेस करके थोड़ा सा चेक कर सकते हैं। तो कुंदरू हमारा तैयार है, इसे हम लोग कढ़ाई से बाहर निकाल करके रख लेते हैं। उसके बाद हम लोग मसाला तैयार करेंगे जो हमारे कुंदरू को और ज़्यादा टेस्टी बनाएगा। तो थोड़ा सा ऑयल मैंने और ऐड कर दिया है। फिर हम लोग इसमें डाल देंगे थोड़ा सा जीरा। जीरा को अच्छी तरह से क्रैश होने तक पकाएंगे। उसके बाद इसमें हम लोग डालेंगे थोड़ा सा हींग। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा हींग डालने से। अगर आप पसंद करते हैं तो ज़रूर यूज़ करिएगा। हींग जब पक जाए तो इसमें हम लोग डालेंगे प्याज और हरी मिर्ची। बारीक चॉप करके ऐड करेंगे। क्वांटिटी कम ज़्यादा किया जा सकता है। मैंने यहाँ पर 500 ग्राम कुंदरू लिया है, उस हिसाब से आपको बता रही हूँ।
मिक्स करते हुए दो मिनट तक पकाइए। उसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच धनिया पाउडर। इसी के साथ आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे, कम ज़्यादा किया जा सकता है। साथ में यहाँ पर आधा चम्मच ऐड कर दीजिए गरम मसाला पाउडर। सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे, कुछ सेकंड तक पकाएँगे। जैसे ही मसाले से सौंधी सौंधी सी खुशबू आने लगेगी ना, इसमें डाल देंगे टमाटर का पेस्ट। तो मैंने यहाँ पर एक टमाटर को ग्राइंड करके पेस्ट बनाया हुआ है। इसको भी हम लोग अच्छी तरह से मसाले में मिक्स करेंगे। फिर हम यहाँ पर डाल देंगे नमक। तो ध्यान रखिए कि हमने इससे पहले नमक का यूज़ किया हुआ है कुंदरू में, तो यहाँ पर हम थोड़ा सा नमक डालेंगे सिर्फ मसाले के लिए। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, तीन चार मिनट तक मसाले को पकाएँगे। गैस का फ्लेम लो रखिए, लो फ्लेम पे जब मसाला पकेगा ना बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पर देखिए मसाला हमारा पक चुका है और काफ़ी अलग-अलग सा दिखने लगा है, सारा जूस टमाटर का निकल गया है। अब हम इसमें डाल देंगे कुंदरू। कुंदरू डालने के बाद हमें इसे मिक्स करना है और चार पाँच मिनट तक पकाना है ताकि मसाले का फ्लेवर कुंदरू में आ जाए। तो आप चाहें तो ढक करके पका सकते हैं या फिर आप बिना ढके ही मिक्स करते हुए पका सकते हैं। तो ये हमारा यहाँ पर कुंदरू मसाले के साथ अच्छी तरह से पक चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं फ्रेशनेस के लिए थोड़ा सा हरा धनिया बारीक चॉप करके मिक्स करेंगे और उसके बाद इस सब्जी को हम सर्व करेंगे। आप इस सब्जी को दाल, चावल, पूरी, पराठा किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं, सभी के साथ ये बहुत ही टेस्टी लगेगी। उम्मीद है आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद जरूर आई होगी। आप अपने घर पर ट्राई ज़रूर करिएगा, उसके बाद मुझे comment करके comment बॉक्स में बताइएगा रेसिपी कैसी लगी।